अज असी पुस्तक सुनेहरी सवेर पंजाबी पार्ट माला पाग साथ विच दज पार्ट नमबर दो पोधी रात दा पन्ना नमबर 14 अति 15 पढ़ांगे इस तो पहला असी पन्ना नमबर 13 अति 14 विच पढ़ चुके हां कि पोधी रात कहानी मुँची प्रेम चंजी दी है इनों दर्साया है कि किस तरह एक किसाल पूरा साल मेनत करता है ते उस दी मेनत दी कमाई कोई होर ले जानता है अति उस दे को ठंड कटन ले कंबल जोगे भी पैसे नहीं बच देहन अति कदम कदम ते हो गरीबी दे पार हिठा दबदा जा रहा हुंता है इस दे नाल ही असी पेज नमबर 14 अते 15 दी रीडिंग स्टार्ट करांगे रीडिंग स्टार्ट करांदो पहला असी अखे शब्दा दे अर्थ आउन बुक विद पैंसिल लिखांगे एहें इंग्लिश अते पंजाबी दे अर्थ तुसी नाल नाल बुक्स दे उत्ते लिखोगे फर्स्ट वर्ड इस मो प्यार विद लव पाले ने सौन ना दिता ठांड ने आखना लगगन दिती इस फ्रेज वर्ड नेक्स इस चट जल्दी सून पुछ कार्या प्यार कीता समा बीदा रहा समा लंगदा रहा सीत हवा थंडी हवा कूल विंट सुलगदा गोहा तुखदा गोहा तर्ती जमीन लैंड नजर मारी चाती मारी लुगड एट कुद्या शाल मारी जंप्ट नव नेक्स पेज इस पेज नमबर 14 गुन गुन ओन लगगा मुविच बोलन लगगा तप्ष गर्मी हीट गउवा दा चुंट गउवा दा वग ग्रूपस ओफ काउस दिलों अवास आई मनों अवास आई उजाडा बरबादी अवेस्ट नेक्स इस नील गौवा जंगली गावा खेत दा सफाया कार गईया फसल बरबाद कार गईया बिखरी फैली स्प्रेड जाहर प्रतक एक्स्प्रेस मजदूरी किर्थ वेच खैडा शुट जावेगा पिछा शुट जावेगा विल लीव सो स्टूडेंट्स इस दे नाल ही असी पेज नमबर 14 दी रीडिंग स्टार्ट करांगे इस पैरे तो जबरा उस वल मो पर यह अखानाल देखन लगगा हलकू केंदा जबरे आज ठांड काटलै कालनू में तेरे ली प्राली वशाद मांगा उस विच वड के बैठी ठांड नेडे नहीं आवेगी जबरा जो की हलकू वल प्यार पर यह खानल देखन लगगा हलकू उस नू केंदा कि जबरे आज ठांड काटलै काल में तेरे ली प्राली वशाद मांगा उस विच वड के बैठा रही ठांड नू बिलकुल ने लगगेगी ते हलकू आप चिलम पी के मंजे ते पै जानदा है सोचदा है कि हुण में थोड़ी देर सौ लवा पर ठांड इनी ज़ादा सी कि उस नालूस दी अख ना लगगी नेक्स्ट देखोगे जबरे नू किसे जानवर दे पैरा दी अवाज सुने ओह चट उठया ते बाहर आके पॉंकल लगगा हल्कु ने कई वार पुछका रहा पर उह उस दे कोल नहीं सी आया चारे पास से दोड़ दा रहा ते पॉंक दा रहा उसे समय जबरे ने किसे जानवर दे पैरा दी अवाज सुनाई दिन दी है उह चट दम उठदा है ते बाहर जाके पॉंकल लग जनता है हल्कु ने उसनों कई वार प्यार करता है पर हो कोल उस दे नहीं गया चारे पास से यह पॉंक दा रहा ते दोड़ दा रहा समा बीत दा रहा सीथ हवा ते हनेरा ड्राउन लगगा हल्कु उठके बैठ गया सिर मोड्या दे वेचल्यावी ठांडना कटी हल्कु दे खेता जाते पत्ते जला के सेख दा उस सुल्क दा गोहा लेके बागवल तुर्पया जबरावी पूछी लोंदा पिछे पिछे तुर्पया उससों बाद समा जो की समा लंगदा जानता है सीथ हवा जानी ठंडी हवा ते हनेरा उना नू ड्राउन लगगा हल्कु उठके बैठ गय क्योंकि उसनों नीद नहीं आ रही सी उसने अपना सेर मोड्या दे वेचवी लेया पर ठांड जो की बिल्कुल ना कटी हल्कु दे खेत दे कोल ही एक अंबादा बाग सी उस सोचिया कि उठे जाके मैं पत्ते जलाके आ सेक दाया उसने सुल्क दा गोहा लेया ते बागवल तो रप्या जबरावी पूछी लोंता लोंता उसने पिछे चल पेंता है लकु ने कहा होन नी से होन दा जबर चल बाग विच पत्ते बाल के अग सेक दे है आके सौजा मांगे अजे रात काफी बाग की है बाग ज बड़ा हनेरा सी तो ख़दा गोहा तर्ती ते राख के हलकु पत्ते फ्रोला लगा आग लाई ते पत्ते जलन लगे जबरू की तो हड़ी लब लेया ते उसनू खान लगा हलकू बोल लेया आजा आग दी तेरी नू कोद के पार करिये देख देया कौन पारकार जन जब्रे ने आगवाल नजर मारी हल्कु ने पहला शाल मारी ते तेरी तो पार पॉंच गया एसे तरह ही बाग विच बहुत हनेरा हुंदा है ओनाने तुखदा गोहा तर्ती ते रख्या ते हल्कु पत्ते फरोलल लगदा आग लगाई ते पत्ते जल गए जब्रु जोगि जब लेया सी ओहो उसनों खान लग पेंदा है हलकू बोलदा है कि आजा जबरे अगधी टेरी नों कोद के पार करिए देख देया कौण पार कार जन्दा है जबरे ने अगवाल नजर मारी हलकू ने पहला शाल मारी ते टेरी तो पार पहुँच गया जब्रा आगद वाले कोम के उस दे कोल आके खलो गया एसे तरह ही जब्रे ने आगवाल नजर मारी हल्कू ने पहला शाल मारी ते टेरी तो दुझे पासे पहुंच जान्दा है जब्रा जो की आगद वाले कोम के उस दे कोल खलो गया हल्कु कहनदा चल चल एह ठीक नहीं उत्तो कोद केया ओह आगदी तेरी तो वी कुद्या ते दुझे पासे आके खड़ा हो गया हल्कु उसनों कहनदा है कि एह ठीक नहीं है उत्तो कोद केया ओह आगदी तेरी तो खुद्या ते दुझे पासे आके खड़ा हो गया पत्ते जाल सुक चुके सर पर उनरा से कजे बाकी सी हलकू ने चादर ले लई ते स्वा नेडे बैठा किसे गीत दे बोल गुण गुण लगा श्रीर चे तपशा चुक की सी जबरू जोर जोर नल पॉँख दा हया खेता वल दोड़या इस तो बाद हलकू ने चादर लई ते स्वा नेडे बैठा कि अपने मूँ विच गीत बोलना लगा उस्रीर विच तपशा चुक की सी जबरू जोर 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 नल पॉँख दा होया खेत वाल दोड़दा है हलकू नो लगगा जिमें जानवर खेत वीच वड़े सान शायद नील गौमादा चोंड सी पहला उश्रन कुदलन दी अवाज आई फेर खेत चरन दी हलकू विच उठन दी हिम्मत नहीं सी तना ही उस्दा उठन नो जी करदा सी पर उस्दे दिलो अवाज आई कि जबरा किसे नो भी खेत वीच नहीं वड़न देन लगगा पाड़के रख दोगा एसे तरह ही हलकू नो लगदा है कि जिमें जानवर खेत वीच वड़े सान उसनो ए वी में सूसुन दा है कि शायद ओह नील गौमादा चोंड सी उसनो उचलन पहला उसनो ओना दे उचलन कुदलन दी अवाज आई ते फेर खेत चरन दी हलकू वेच उठन दी ही मत नहीं सी ते ना ही उस्दा दिल उठन नो कार रहा सी पर उसने अंदरो एक मनो जड़ी अवाज ओन दी है कि जबरा किसे नो खेत वीच नहीं वड़न दवेगा जे कोई वड़ेगा ते उसनो पाड़के रख दोगा जबरा पॉंक दा रहा पर कोल दा आया जबरा अपना पॉंकी जा रहा सी पर हलकू उस्दे कोल नहीं ओनदा है फिर चरंदी अवाज आई पर हलकू नो अपनी थातो ही लना ओखा लग रहा सी ओत्य ही बैठा रहा जानवर खेत चार रेशन फसल पूरी त्यार सी पर जानवर उजाडा कार रेशन हलकु हिम्मत करके दोग कदम तुरेया पर हवा बिच्छु वांग डंग मार लग पे इसे तरह ही हलकु नू चरंदी उन्हा गवाँ दे खेट चरंदी अवाज भी आउंदी है पर हलकु अपनी था तो हिलनी सी पा रहा क्योंकि उसनू उत्थे जाना ओखा लग रहा सी कि इन्ही ठंडी सी उसनू एमे मैसूस हो रहा सी कि कोई बिच्छु उस दे श्रीन वागे डंग मार रहे हैं ओहो बुझी आगदी टेरी कोल आ बैठा ते बदड गर्मोन लग उसने की किता कि जो कि बुझी आगदी टेरी सी कि उस दे कोल आया ते अपने श्रीर वीच तप और दावी रहा पर जो नील गुवा सन जो की खेत दा सफाया कर गईया है सारी फसलनू बरबाद कर गईया सन हल्कु गरम राख कोल बैठा चादर लेके सौंग गया हल्कु ने की किता गरम राख कोल बैठा ते चादर लेके सौंग जानता है सेरे जदो जा खुली तो चारे कि तुपत चारे पास से बिखरी पई है आज तू सुते ही रहना है तू सौंग गया है और दर देख सारा खेत जो की उजड़ गया है हल्कु उठके बोल लिया तू खेतों आई है मुन्नी बोली हाँ खेत उजाड़या प्याए पला एम ही कोई सौंदा है तेरा चौंपड़ी की लाब अगों हल्कोंस नो कहन骗ा है कि तू खेतों होके आई है मुन्नी कहन दि हाँ मैं खेतों ही आई है पला एम ही कोई बेसूर्थ हो के सौंदा है तेरा चौंपडी पॉंदा की लाब है हल्कू ने बहाणना मारदे मारदे के हा मैं मरदा मरदा बच्या राती एं दर्द उठ्या मैं ही जानदा तर्ती ते लिटदा रहा हा जिवें सवेर नू साही साना पूरे हो जान एसे तरह हल्कू ने अपने आपनों बच्या दे होए मुन्नी नू बहांना मारदे केंदा है के मैं दर्द रात मसा ही बच्या या मेरे एं दर्द उठ्या कि जिवें मेरे स्वेर नू साही पूरे नहो जा खेत दी हालत वे के मुन्नी दे चेहरे दे उदासी आ गई सी पर अंद्रो हल्कू खोश सी मुन्नी ने चिंता जाहर कीती कि फेर होन फेर माल मुझारी मज़ूरी करके परनी पवू हल्कू खोशो के बुल लिया होन ठांड विच खेता चो सोंतो ता खेडा छोट जावेगा खेता दी हालत देखे मुन्नी दे चेहरे दे उदासीता चाही होई सी पर जो हल्कू सी अंद्रो अंदर बहुत खोशी सी क्योंकि होन ठांड विच खेता विच सोंतो खेडा छुट जावेगा सो स्टूडेंट्स एसी साधी पार्ट नमबर दो दी रीटिंग तुसी सब ने इस पार्ट नू चंगी तरह रिवाइस करना है अते नाल दे नाल ही इस पार्ट दे आखे शब्दा दे अर्थ वी चंगी तरह याद करने हां मैं आस कर दी हां तुसी एस पार्ट दे आखे शब्दा दे अर्थ लिखी होनगे जे नहीं लिखे ता तुसी इसनू लिखोगे सो एसनू कार बैटके तुसी रिवाइस भी करोगे तन्वाद